पाँच, परिसंचरण तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम। रक्त परिसंचरण की खोज सन 1628 ईस्वी में विलियम हार्वे ने की थी। इसके अंतर्गत ये चार भाग होते हैं। एक हृदय यानी हार्ट, दो धमनियां यानी आर्टरीज, तीन शिराएं वेन्स और चार रुधिर ब्लड। हृदय हार्ट, ये हृदयावरण पेरिकार्डियम नामक थैली में सुरक्षित रहता है। इसका भार लगभग 300 ग्राम होता है। मनुष्य का हृदय चार कोष्ठों या चैम्बर्स का बना होता है। अगले भाग में एक दायां आलिंद राइट ऑरिकल एवं बायां आलिंद लेफ्ट ऑरिकल तथा हृदय के पिछले भाग में एक दायां निलय राइट वेंट्रिकल तथा एक बायां निलय लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। दाएं आलिंद राइट ऑरिकल एवं दाएं निलय राइट वेंट्रिकल के बीच त्रिवलनी कपाट ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। बाएं आलिंद लेफ्ट ऑरिकल एवं बाएं निलय लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच द्विवलनी कपाट बाइकस्पिड वॉल्व होता है। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को शिरा या वेन्स कहते हैं। शिरा में अशुद्ध रक्त अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त होता है। इसका अपवाद है पल्मोनरी शिरा, पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन फेफड़े से बाएं आलिंद में रक्त को पहुंचाती है। इसमें शुद्ध रक्त होता है। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी को धमनी या आर्टरी कहते हैं। धमनी में शुद्ध रक्त अर्थात ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है। इसका अपवाद है पल्मोनरी धमनी, पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी धमनी दाहिने निलय से फेफड़े में रक्त पहुंचाती है। इसमें अशुद्ध रक्त होता है। हृदय के दाहिने भाग में अशुद्ध रक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त एवं बाएं भाग में शुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन युक्त रक्त रहता है। हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाहिनी को कोरोनरी धमनी, कोरोनरी आर्टरी कहते हैं। इसी में किसी प्रकार की रुकावट होने पर हृदयाघात, हार्ट अटैक होता है। हृदय में रुधिर का मार्ग, path of blood in the heart. बायां आलिंद, उससे बायां निलय, बायां निलय से दैहिक महाधमनी, दैहिक महाधमनी से विभिन्न धमनियां, विभिन्न धमनियों से छोटी धमनियां, छोटी धमनियों से धमनी कोशिकाएं, धमनी कोशिकाओं से अंग, अंग से अग्र एवं पश्च महाशिरा, अग्र एवं पश्च महाशिरा से दाहिना आलिंद, दाहिने आलिंद से दाहिने निलय, दाहिने निलय से पल्मोनरी धमनी, पल्मोनरी धमनी से फेफड़ा, फेफड़े से पल्मोनरी शिरा और पल्मोनरी शिरा से बायां आलिंद, जिसमें ऑक्सीजन युक्त रुधिर होता है।
हृदय के संकुचन, सिस्टोल एवं शिथिलन, डायस्टोल को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन, हार्ट बीट कहते हैं। सामान्य अवस्था में मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार, भ्रूणावस्था में 150 बार धड़कता है तथा एक धड़कन में लगभग 70 मिलीलीटर रक्त पंप करता है। साइनो ऑरिकुलर नोड SAN दाहिने आलिंद की दीवार में स्थित तंत्रिका कोशिकाओं का समूह है जिससे हृदय धड़कन की तरंग प्रारंभ होती है। सामान्य मनुष्य का रक्तदाब 120/80 mmHg होता है। सिस्टोलिक 120, डायस्टोलिक 80। रक्तदाब मापने वाले यंत्र का नाम स्फिग्मोमैनोमीटर है। थायरोक्सिन एवं एड्रेनालिन स्वतंत्र रूप से हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाले हार्मोन हैं। रुधिर में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड रुधिर के पीएच को कम करके हृदय की गति को बढ़ाता है, अर्थात अम्लीयता हृदय की गति को बढ़ाती है एवं क्षारीयता हृदय की गति को कम करती है। छह, लसिका परिसंचरण तंत्र, लिम्फ सर्कुलेटरी सिस्टम। विभिन्न ऊतकों तथा कोशिकाओं के बीच स्थित अंतराकोशिकीय अवकाशों में पाए जाने वाले हल्के पीले द्रव को लसिका कहते हैं। लसिका एक प्रकार का द्रव है जिसकी रचना लगभग रक्त प्लाज्मा जैसी ही होती है, जिसमें पौष्टिक पदार्थ ऑक्सीजन तथा कई अन्य पदार्थ मौजूद रहते हैं। लसिका में पाई जाने वाली कणिकाएं लिम्फोसाइट्स कहलाती हैं। ये वास्तव में श्वेत रुधिर कणिकाएं होती हैं। लसिका ऊतक से हृदय की ओर केवल एक ही दिशा में बहता है। लसिका के कार्य हैं: एक, लसिका में उपस्थित लिम्फोसाइट्स हानिकारक जीवाणुओं का भक्षण करके रोगों की रोकथाम में सहायक होता है। दो, लसिका लिम्फोसाइट्स का निर्माण करती है। तीन, लसिका के नोड, जिन्हें लिम्फ नोड कहते हैं, मनुष्य के शरीर में छन्ने का कार्य करते हैं। धूल के कण, जीवाणु, कैंसर कोशिकाएं इत्यादि लिम्फ नोड में फंस जाते हैं। चार, लसिका घाव भरने में सहायता करती है। पांच, लसिका ऊतकों से शिराओं में विभिन्न वस्तुओं का परिसंचरण करती है। सात, उत्सर्जन तंत्र, एक्सक्रीटरी सिस्टम। उत्सर्जन, एक्सक्रीशन। जीवों के शरीर से उपापचयी प्रक्रमों में बने विषैले अवशिष्ट पदार्थों के निष्कासन को उत्सर्जन कहते हैं। साधारण उत्सर्जन का तात्पर्य नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थों जैसे यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल आदि के निष्कासन से होता है। मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग ये हैं: एक, वृक्क किडनीज, दो, त्वचा या स्किन, तीन, यकृत यानी लिवर और चार, फेफड़ा यानी लंग्स। वृक्क किडनीज।
मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी अंग एक जोड़ा वृक्क है। इसका वजन 140 ग्राम होता है। इसके दो भाग होते हैं, बाहरी भाग को कॉर्टेक्स और भीतरी भाग को मेड्यूला कहते हैं। प्रत्येक वृक्क लगभग एक करोड़ तीस लाख वृक्क नलिकाओं से मिलकर बना है, जिन्हें नेफ्रॉन्स कहते हैं। नेफ्रॉन ही वृक्क की कार्यात्मक इकाई है। प्रत्येक नेफ्रॉन में एक छोटी प्यालीनुमा रचना होती है, जिसे बोमेन संपुट, बोमेन्स कैप्सूल कहते हैं। बोमेन संपुट में पतली रुधिर कोशिकाओं का कोशिका गुच्छ ग्लोमेरुलस पाया जाता है, जो दो प्रकार की धमनिकाओं से बनता है। एक चौड़ी अभिवाही धमनिका एफरेंट आर्ट्रियोल, जो रुधिर को कोशिका गुच्छ में पहुंचाती है, और दो पतली अपवाही धमनिका एफरेंट आर्ट्रियोल, जिसके द्वारा रक्त कोशिका गुच्छ से वापस ले जाया जाता है। ग्लोमेरुलस की कोशिकाओं से द्रव के छनकर बोमेन संपुट के गुहा में पहुंचने की प्रक्रिया को परानिस्पंदन अल्ट्राफिल्ट्रेशन कहते हैं। वृक्कों का प्रमुख कार्य रक्त के प्लाज्मा को छानकर शुद्ध बनाना, अर्थात इसमें से अनावश्यक और अनुपयोगी पदार्थों को जल की कुछ मात्रा के साथ मूत्र के द्वारा शरीर से बाहर निकालना है। वृक्कों की रुधिर की आपूर्ति अन्य अंगों की तुलना में बहुत अधिक होती है। वृक्क में प्रति मिनट औसतन 125 मिलीलीटर अर्थात दिन भर में 180 लीटर रक्त निस्पंदन यानी फिल्ट्रेट होता है। इसमें से 1.45 लीटर मूत्र रोजाना बनता है, बाकी निस्पंद वापस रक्त में अवशोषित हो जाता है। सामान्य मूत्र में 95% जल, 2% लवण, 2.7% यूरिया एवं 0.3% यूरिक अम्ल होते हैं। मूत्र का रंग हल्का पीला उसमें उपस्थित वर्णक यूरोक्रोम के कारण होता है। यूरोक्रोम हीमोग्लोबिन के विखंडन से बनता है। मूत्र अम्लीय होता है, इसका पीएच मान 6 होता है। वृक्क के द्वारा नाइट्रोजनी पदार्थों के अलावा पेनिसिलिन और कुछ मसालों का भी उत्सर्जन होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। दो, त्वचा, स्किन। त्वचा में पाई जाने वाली तेलीय ग्रंथियां एवं श्वेत ग्रंथियां क्रमशः सीबम एवं पसीने का स्रवण करती हैं। तीन, यकृत, लिवर। यकृत कोशिकाएं आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्लों तथा रुधिर की अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करके उत्सर्जन में मुख्य भूमिका निभाता है। और चार, फेफड़े, लंग्स। फेफड़ा दो प्रकार के गैसीय पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प का उत्सर्जन करता है। कुछ पदार्थ जैसे लहसुन, गार्लिक, प्याज, अनियन और कुछ मसाले जिसमें वाष्पशील घटक होते हैं का उत्सर्जन फेफड़ों के द्वारा ही होता है।
विभिन्न जंतु एवं उनमें उत्सर्जन। जंतु एक एक कोशिकीय जंतु, उत्सर्जन विसरण के द्वारा। जंतु दो, पोरीफेरा संघ के जंतु, उत्सर्जन विशिष्ट नलिका तंत्र द्वारा। जंतु तीन, सिलेंट्रेट्स, उत्सर्जन सीधे कोशिकाओं द्वारा। जंतु चार, चपटे कृमि, उत्सर्जन ज्वाला कोशिकाओं द्वारा। जंतु पाँच, एनेलिडा संघ के जंतु, उत्सर्जन वृक्क नेफ्रीडिया द्वारा। जंतु छह, आर्थ्रोपोड्स, उत्सर्जन मैल्पीघियन नलिकाओं द्वारा। जंतु सात, मोलस्का, उत्सर्जन मूत्र अंग द्वारा। और जंतु आठ, कशेरुकी, उत्सर्जन मुख्यतः वृक्क द्वारा। आठ, तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम। तंत्रिका तंत्र, इसके अंतर्गत सारे शरीर में महीन धागे के समान तंत्रिकाएं फैली रहती हैं। ये वातावरणीय परिवर्तनों की सूचनाएं संवेदी अंगों से प्राप्त करके विद्युत आवेगों, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के रूप में इनका द्रुत गति से प्रसारण करती हैं और शरीर के विभिन्न भागों के बीच कार्यात्मक समन्वय स्थापित करती हैं। मनुष्य का तंत्रिका तंत्र तीन भागों में विभक्त होता है। एक, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। दो, परिधीय तंत्रिका तंत्र, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। और तीन, स्वायत्त या स्वाधीन तंत्रिका तंत्र, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। एक, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र का वो भाग जो संपूर्ण शरीर तथा स्वयं तंत्रिका तंत्र पर नियंत्रण रखता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कहलाता है। मनुष्य का केंद्रीय तंत्रिका तंत्र दो भागों से मिलकर बना होता है, एक मस्तिष्क, ब्रेन, और दो मेरुरज्जु, स्पाइनल कॉर्ड। मस्तिष्क के तीन भाग हैं, एक अग्र मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क के फिर से दो भाग हैं, सेरिब्रम और डायनसेफेलॉन। डायनसेफेलॉन के फिर से दो भाग हैं, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। मस्तिष्क का दूसरा भाग है मध्य मस्तिष्क। इसके दो भाग हैं, कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरिब्रल पेडंकल। मस्तिष्क का तीसरा भाग है पश्च मस्तिष्क। इसके दो भाग होते हैं, सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लिंगेटा। मनुष्य का मस्तिष्क अस्थियों के खोल क्रेनियम में बंद रहता है, जो इसे बाहरी आघातों से बचाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन 1400 ग्राम होता है। सेरिब्रम के कार्य। ये मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग है। ये बुद्धिमत्ता, स्मृति, इच्छा शक्ति, ऐच्छिक गतियों, ज्ञानवाणी एवं चिंतन का केंद्र है। ज्ञानेंद्रियों से प्राप्त प्रेरणाओं का इसमें विश्लेषण एवं समन्वय होता है।
थैलेमस के कार्य, ये दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य करता है। हाइपोथैलेमस के कार्य, यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले हार्मोन का नियंत्रण करता है। पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन इससे स्रावित होते हैं। ये भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, घृणा आदि के केंद्र होते हैं। रक्तदाब, ब्लड प्रेशर, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा, खुशी आदि इसी के नियंत्रण में है। ईईजी, इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ का प्रयोग मस्तिष्क के कार्य का पता लगाने के लिए किया जाता है। कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना के कार्य हैं। ये दृष्टि एवं श्रवण शक्ति पर नियंत्रण का केंद्र होता है। सेरिब्रल पेंटिकल के कार्य, इसे क्रूरा सेरिब्री भी कहते हैं। ये मस्तिष्क के अन्य भागों को मेरुरज्जु से जोड़ता है। सेरिबैलम के कार्य, ये शरीर का संतुलन बनाए रखता है एवं ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर नियंत्रण रखता है। यह आंतरिक कान के संतुलन भाग से संवेदनाएं ग्रहण करता है। मेड्यूला ऑब्लिंगेटा, ये मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है। इसका मुख्य कार्य उपापचय, रक्तदाब, आहार नाल के क्रमाकुंचन ग्रंथि स्राव तथा हृदय की धड़कनों का नियंत्रण करता है। दो, मेरुरज्जु, स्पाइनल कॉर्ड। मेड्यूला ऑब्लिंगेटा का पिछला भाग ही मेरुरज्जु बनाता है। इसका मुख्य कार्य है एक, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण एवं समन्वय करना, अर्थात प्रतिवर्ती क्रिया के केंद्र का कार्य करता है। और दो, मस्तिष्क से आने जाने वाले उद्दीपनों का संवहन करना। नोट, प्रतिवर्ती क्रियाओं रिफ्लेक्स एक्शंस का पता सर्वप्रथम मार्शल हॉल नामक वैज्ञानिक ने लगाया था। दो, परिधीय तंत्रिका तंत्र। परिधीय तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क एवं मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाओं का बना होता है। इन्हें क्रमशः कपाल, क्रेनियल एवं मेरुरज्जु स्पाइनल तंत्रिकाएं कहते हैं। मनुष्य में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं और इकतीस जोड़ी मेरुरज्जु तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। न्यूरॉन, तंत्रिका ऊतक की इकाई को न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका कहते हैं। नॉर एड्रेनलिन नामक रासायनिक द्रव्य न्यूरोट्रांसमीटर पदार्थ है। तीन, स्वायत्तता तंत्रिका तंत्र। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र कुछ मस्तिष्क एवं कुछ मेरुरज्जु तंत्रिकाओं का बना होता है। ये शरीर के सभी आंतरिक अंगों एवं रक्त वाहिनियों को तंत्रिकाओं की आपूर्ति करता है। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की अवधारणा को सबसे पहले लैंगली ने 1921 ईस्वी में प्रस्तुत किया। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के दो भाग होते हैं, एक अनुकंपी तंत्रिका तंत्र सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और दो परानुकंपी तंत्रिका तंत्र पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम।
अनुकंपी तंत्र के कार्य। एक, ये त्वचा में उपस्थित रुधिर वाहिनियों को संकीर्ण करता है। दो, इसकी क्रिया से बाल खड़े हो जाते हैं। तीन, ये लार ग्रंथियों के स्राव को कम करता है। चार, ये हृदय स्पंदन को तेज करता है। पाँच, ये श्वेत ग्रंथियों के स्राव को प्रारंभ करता है। छह, ये आंख के पुतले को फैलाता है। सात, ये मूत्राशय के पेशियों का विमोचन करता है। आठ, ये आंत्र में क्रमाकुंचन गति को कम करता है। नौ, इसके द्वारा श्वसन दर तीव्र हो जाती है। दस, ये रक्तदाब को बढ़ाता है। ग्यारह, ये रुधिर में शर्करा के स्तर को बढ़ाता है। बारह, ये रुधिर में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में वृद्धि करता है। तेरह, ये रक्त के थक्का बनाने में मदद करता है। और चौदह, इसके सामूहिक प्रभाव से भय, पीड़ा तथा क्रोध पर प्रभाव पड़ता है। परानुकंपी तंत्र के कार्य। इस तंत्र का कार्य सामान्यतया अनुकंपी तंत्र के कार्य के विपरीत है, जैसे एक, ये रुधिर वाहिनियों की गुहा को चौड़ा करता है किंतु कोरोनरी रुधिर वाहिनियों को छोड़कर। दो, ये लार के स्राव में तथा अन्य पाचक रसों में वृद्धि करता है। तीन, ये नेत्र के पुतली का संकुचन करता है। चार, ये मूत्राशय के अन्य पेशियों में संकुचन उत्पन्न करता है। पांच, ये आंतरीय भित्ति में संकुचन एवं गति उत्पन्न करता है। और छह, इस तंत्रिका तंत्र का प्रभाव सामूहिक रूप से आराम और सुख की स्थितियां उत्पन्न करता है। नौ, कंकाल तंत्र, स्केलेटन सिस्टम। मनुष्य का कंकाल तंत्र दो भागों का बना होता है, ए अक्षीय कंकाल और बी उपांगीय कंकाल। ए अक्षीय कंकाल, एक्सियल स्केलेटन। शरीर का मुख्य अक्ष बनाने वाले कंकाल को अक्षीय कंकाल कहते हैं। इसके अंतर्गत खोपड़ी, कशेरुक दंड तथा छाती की अस्थियां आती हैं। एक खोपड़ी, स्कल। इसमें 22 अस्थियां होती हैं। इसमें से आठ अस्थियां संयुक्त रूप से मनुष्य के मस्तिष्क को सुरक्षित रखती हैं। इन अस्थियों से बनी रचना को कपाल कहते हैं। कपालों की सभी अस्थियां सीवानों के द्वारा दृढ़तापूर्वक जुड़ी रहती हैं। इनके अतिरिक्त चौदह अस्थियां और होती हैं जो चेहरे को बनाती हैं। दो, कशेरुक दंड, वर्टिब्रल कॉलम। मनुष्य का कशेरुक दंड तैंतीस कशेरुकाओं से मिलकर बना है। सभी कशेरुक उपस्थित गद्दियों के द्वारा जुड़े रहते हैं। इन गद्दियों से कशेरुक दंड लचीला रहता है। संपूर्ण कशेरुक दंड को हम इन भागों में विभक्त करते हैं। एक, गर्दन, सर्वाइकल रीजन। इसमें सात कशेरुक हैं। दो वक्ष, थोरेसिक रीजन, इसमें बारह कशेरुक हैं। तीन कटी, लंबर रीजन, इसमें पांच कशेरुक हैं। चार त्रिक, सैक्रल रीजन, इसमें भी पांच कशेरुक हैं। और पांच पुच्छ, कॉडल रीजन, इसमें चार कशेरुक हैं। योग तैंतीस कशेरुक।
इसका पहला कशेरुक जो कि एटलस कशेरुक, एटलस वर्टिब्रा कहलाता है, खोपड़े को साधे रहता है। कशेरुक दंड के कार्य। एक, सिर को सीधे रखना। दो, ये गर्दन तथा धड़ को आधार प्रदान करता है। तीन, ये मनुष्य को खड़े होकर चलने, खड़े होने आदि में मदद करता है। चार, ये गर्दन तथा धड़ को लचक प्रदान करता है, जिससे मनुष्य किसी भी दिशा में अपनी गर्दन और धड़ को मोड़ने में सफल होता है। पांच, ये मेरुरज्जु को सुरक्षा प्रदान करता है। बी, उपांगीय कंकाल, अपेंडिकुलर स्केलेटन। इसके भाग हैं एक, पाद अस्थियां। दोनों हाथ और पैर मिलाकर 118 अस्थियां होती हैं और दो मेखलाएं। मनुष्य में अग्रपात तथा पश्चपात को अक्षीय कंकाल पर साधने के लिए दो चाप पाए जाते हैं, जिन्हें मेखलाएं गर्डल्स कहते हैं। अग्रपात की मेखला को अंश मेखला और पश्चपात की मेखला को श्रेणी मेखला पेल्विक गर्डल कहते हैं। अंश मेखला से अग्रपात की अस्थि ह्यूमरस एवं श्रेणी मेखला से पश्चपात की हड्डी फीमर जुड़ी होती है। कंकाल तंत्र के कार्य। एक, शरीर को निश्चित आकार प्रदान करना। दो, शरीर के कोमल अंगों की सुरक्षा प्रदान करना। तीन, पेशियों को जुड़ने का आधार प्रदान करना। चार, श्वसन एवं पोषण में सहायता प्रदान करना और पांच, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करना। मनुष्य के शरीर में कुल हड्डियों की संख्या 206 है। बाल्यावस्था में कुल हड्डियों की संख्या 208 है। सिर की कुल हड्डियों की संख्या 29, जिसमें कपाल में 8, फेशियल की 14 और कर्ण के लिए 6 हड्डियां हैं। रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या प्रारंभ में 33 होती है। रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या विकसित होने पर 26 होती है। पसलियों की कुल हड्डियों की संख्या 24 है। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर, जांघ की हड्डी होती है और शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेप्स, कान की हड्डी होती है। मांसपेशी एवं अस्थि के जोड़ को टेंडन कहते हैं। अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट्स कहते हैं। कुछ विशेष स्थानों की अस्थियों के नाम एवं संख्या। कर्ण अस्थियां संख्या 6। अस्थियों के नाम मेलियस 2, इनकस 2 और स्टेप्स 2। ऊपरी बाहु में अस्थियों का नाम ह्यूमरस संख्या 2। अग्रबाहु में अस्थियों का नाम रेडियोअल्ना संख्या 2। कलाई की अस्थियों का नाम कार्पल्स संख्या 16। हथेली की अस्थियों का नाम मेटाकार्पल्स संख्या 10। अंगुलियों की अस्थियों का नाम फैलेंजेस संख्या 28। जांघ की अस्थियों का नाम फीमर संख्या 2। पिंडली की अस्थि का नाम टीबियोफिबुला संख्या 4।
घुटने की अस्थियों के नाम पेटेला, संख्या दो। टखने की अस्थियों का नाम टॉर्सल, संख्या चौदह और तलवे की अस्थियों का नाम मेटाटॉर्सल्स, संख्या दस। दस, अंतःस्रावी तंत्र, एंडोक्राइन सिस्टम। ए, बहिस्रावी ग्रंथियां, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। ये नलिका युक्त डक्ट ग्लैंड्स होती हैं। इससे एंजाइम का स्राव होता है, जैसे दुग्ध ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, श्लेष्म ग्रंथियां, लार ग्रंथियां आदि। बी, अंतःस्रावी ग्रंथि, एंडोक्राइन ग्लैंड। ये नलिका विहीन डक्टलेस ग्रंथि होती है। इससे हार्मोन का स्राव होता है। ये हार्मोन रक्त प्लाज्मा के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाया जाता है, जैसे पीयूष ग्रंथि, अवटु ग्रंथि, थायराइड ग्लैंड, परावटु ग्रंथि, पैराथायराइड ग्लैंड आदि। मानव शरीर के मुख्य अंतःस्रावी ग्रंथि एवं उनसे उत्पन्न हार्मोन के कार्य एवं प्रभाव। एक, पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड। ये कपाल के स्फेनॉइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होती है। इसको सेल टर्सिका कहते हैं। इसका भार लगभग 0.6 ग्राम होता है। इसे मास्टर ग्रंथि के रूप में भी जाना जाता है। पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन एवं उनके कार्य। एक, STH hormone, somatotropic hormone. ये शरीर की वृद्धि, विशेषतया हड्डियों की वृद्धि का नियंत्रण करती है। एसटीएच की अधिकता से भीमकायत्व, जाइगेंटिज्म अथवा एक्रोमेगली विकार उत्पन्न हो जाते हैं, जिसमें मनुष्य की लंबाई सामान्य से बहुत अधिक बढ़ जाती है। एसटीएच की कमी से मनुष्य में बौनापन, ड्वार्फिज्म होता है। दो, TSH hormone, thyroid stimulating hormone. ये थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करता है। तीन, ACTH hormone, adrenocorticotropic hormone, adrenal cortex के स्राव को नियंत्रित करता है। चार, जीटीएच हार्मोन, गोनाडोट्रोपिक हार्मोन। ये जननांगों के कार्यों का नियंत्रण करता है। ये दो प्रकार का होता है। A FSH hormone, follicle stimulating hormone. ये वृषण के शुक्र जनन नलिकाओं में शुक्राणु जनन में सहायता करता है। ये अंडाशय में फॉलिकल के वृद्धि में मदद करता है। और B LH hormone, luteinizing hormone, अंतराल कोशिका उत्तेजक हार्मोन। नर में इसके अभाव से अंतराली कोशिकाओं में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एवं मादा में एस्ट्रोजन हार्मोन स्रावित होता है। पांच, एलटीएच हार्मोन, दुग्धजनक हार्मोन और लैक्टोजेनिक हार्मोन। इसका मुख्य कार्य है शिशु के लिए स्तनों में दुग्ध स्राव उत्पन्न करना। और छह, एडीएच हार्मोन, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। इसके कारण छोटे छोटे रक्त धमनियों का संकीर्णन होता है एवं रक्तदाब बढ़ जाता है। यह शरीर में जल संतुलन को बनाए रखने में भी सहायक होता है।
दो, अवटु ग्रंथि, थायराइड ग्लैंड। ये मनुष्य के गले में श्वास नलियां ट्रैकिया के दोनों ओर लैरिंक्स के नीचे स्थित रहती है। इससे निकलने वाला हार्मोन थायरोक्सिन एवं ट्राइडोथायरोनिन है। इसमें आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है। थायरोक्सिन के कार्य। एक, ये कोशिकीय श्वसन की गति को तीव्र करता है। दो, ये शरीर की सामान्य वृद्धि, विशेषतः हड्डियों, बाल इत्यादि के विकास के लिए अनिवार्य है। तीन, जननांगों के सामान्य कार्य इन्हीं की सक्रियता पर आधारित रहते हैं। चार, पीयूष ग्रंथि के हार्मोन के साथ मिलकर शरीर के जल संतुलन का नियंत्रण करते हैं। थायरोक्सिन की कमी से होने वाला रोग। एक, जड़ मानवता, क्रेटिनिज्म। ये रोग बच्चों में होता है। इसमें बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास अवरुद्ध हो जाता है। दो, मिक्सिडिमा। यौवनावस्था में होने वाले इस रोग में उपापचय भली भांति नहीं हो पाता, जिससे हृदय स्पंदन तथा रक्तचाप कम हो जाता है। तीन, हाइपोथायरॉयडिज्म। लंबे समय तक इस हार्मोन की कमी के कारण ये रोग होता है। इस रोग के कारण सामान्य जनन कार्य संभव नहीं हो पाता। कभी-कभी इस रोग के कारण मनुष्य गूंगा एवं बहरा हो जाता है। और चार, घेंघा, गोइटर। भोजन में आयोडीन की कमी से ये रोग उत्पन्न हो जाता है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि के आकार में बहुत वृद्धि हो जाती है। थायरोक्सिन के आधिक्य से होने वाला रोग। एक, टॉक्सिक गोइटर। इसमें हृदय गति तीव्र हो जाती है, रक्तचाप बढ़ जाता है और श्वसन दर तीव्र हो जाती है। दो, एक्सोप्थेल्मिया। इस रोग में आंख फूलकर नेत्र कोटर से बाहर निकल आती है। तीन, परावटु ग्रंथि, पैराथायरॉयड ग्लैंड। ये गले में अवटु ग्रंथि यानी थायराइड ग्लैंड के ठीक पीछे स्थित होता है। इससे दो हार्मोन स्रावित होते हैं। एक, पैराथायरॉयड हार्मोन। ये हार्मोन तब स्रावित होता है जब रुधिर में कैल्शियम की कमी हो जाती है। और दो, कैल्सिटोनिन। जब रुधिर में कैल्शियम की मात्रा अधिक होती है तब ये हार्मोन मुक्त होता है, अर्थात परावटु ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन रुधिर में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण करता है। चार, अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रीनल ग्लैंड। इस ग्रंथि के दो भाग होते हैं, एक बाहरी भाग कॉर्टेक्स और अंदरूनी भाग मेड्यूला। कॉर्टेक्स से निकलने वाला हार्मोन एवं कार्य। एक, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं वसा उपापचय को नियंत्रण करता है। दो, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। इसका मुख्य कार्य वृक्क नलिकाओं द्वारा लवण के पुनः अवशोषण एवं शरीर में अन्य लवणों की मात्राओं का नियंत्रण करना है। तीन, सेक्स हार्मोन या लिंग हार्मोन। ये बाह्य लिंगों, बालों के आने का प्रतिमान एवं यौन आचरण को नियंत्रित करते हैं।
नोट एक, कॉर्टेक्स जीवन में नितांत आवश्यक है। यदि ये शरीर से बिल्कुल निकाल दिया जाए तो मनुष्य केवल एक या दो सप्ताह ही जीवित रह सकेगा। और दो, कॉर्टेक्स के विकृत हो जाने पर उपापचयी प्रक्रमों में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। इस रोग को एडिसन रोग, एडिसन डिजीज कहते हैं। मेड्यूला द्वारा स्रावित हार्मोन एवं कार्य। एक, एपिनेफ्रिन, ये एक अमीनो अम्ल है। दो, नॉर एपिनेफ्रिन, ये भी एक अमीनो अम्ल है। इन दोनों हार्मोन का कार्य समान है। ये समान रूप से हृदय पेशियों की उत्तेजनशीलता एवं संकुचनशीलता में वृद्धि करते हैं। फलस्वरूप रक्तचाप बढ़ जाता है। एपिनेफ्रिन हृदय स्पंदन एकाएक रुक जाने पर उसे पुनः चालू करने में सहायक होता है। अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को लड़ो एवं उड़ो, फाइट एंड फ्लीट हार्मोन कहा जाता है। उत्तेजना के समय एड्रेनालिन हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है। क्रोध, भय एवं खतरे के समय सक्रिय होता है। पांच, जनन ग्रंथि, गोनाड्स। एक, अंडाशय, ओवरी। इसके द्वारा इन हार्मोनों का स्राव होता है। एक, एस्ट्रोजन, ये अंडवाहिनी ओविडक्ट के परिवर्धन को पूर्ण करता है। दो, प्रोजेस्ट्रॉन, ये एस्ट्रोजन से सहयोग कर स्तन वृद्धि करने में सहायता करता है। और तीन, रिलैक्सिन, गर्भावस्था में ये अंडाशय, गर्भाशय एवं अपरा में उपस्थित रहता है। ये हार्मोन प्यूबिक सिम्फाइसिस को मुलायम करता है और ये गर्भाशय ग्रीवा यूटेरिन सर्विक्स को चौड़ा करता है ताकि बच्चा आसानी से पैदा हो सके। और दो, वृषण, टेस्टिस, इससे निकलने वाले हार्मोन को टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। ये पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्धन को एवं यौन आचरण को प्रेरित करता है। ग्यारह, श्वसन तंत्र, रेस्पिरेटरी सिस्टम। मनुष्य के श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग फेफड़ा या फुफ्फुस, लंग्स होता है, जहां पर गैसों का आदान प्रदान होता है, इसलिए इसे फुफ्फुसीय श्वसन भी कहते हैं। श्वसन तंत्र के अंतर्गत वे सभी अंग आते हैं जिससे होकर वायु का आदान प्रदान होता है, जैसे नासा मार्ग, ग्रसनी लेरिंक्स या स्वरयंत्र, ट्रेकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स तथा फेफड़े आदि। नासा मार्ग, नेसल पैसेज, इसका मुख्य कार्य सूंघने से संबंधित है। ये श्वसन नाल के द्वार का भी कार्य करता है। इसके भीतर की गुहा म्यूकस कला, म्यूकस मेम्ब्रेन में स्तरित होती है। ये स्तर लगभग वन बाय टू लीटर म्यूकस प्रतिदिन स्रावित करती है। ये स्तर धूल के कण, जीवाणु या अन्य सूक्ष्म जीव को शरीर के अंदर प्रवेश करने से रोकती है। ये शरीर में प्रवेश करने वाली वायु को नम एवं शरीर के ताप के बराबर बनाती है।
ग्रसनी, फेरिंग्स, ये नासा गुहा के ठीक पीछे स्थित होता है। लैरिंग्स या स्वरयंत्र, लैरिंग्स और वॉइस बॉक्स। श्वसन मार्ग का वो भाग जो ग्रसनी को ट्रेकिया से जोड़ता है, लैरिंग्स या स्वर यंत्र कहलाता है। इसका मुख्य कार्य ध्वनि उत्पादन है। लैरिंग्स प्रवेश द्वार पर एक पतला पत्ती समान कपाट होता है, जिसे एपिग्लॉटिस कहते हैं। जब कुछ भी निगलना होता है तो ये ग्लॉटिस द्वार बंद कर देता है, जिससे भोजन श्वास नली में प्रवेश नहीं कर पाता है। ट्रेकिया, ये वक्ष गुहा थोरेसिक कैविटी में प्रवेश करती है। ट्रेकिया के दोनों प्रमुख शाखाओं को प्राथमिक ब्रोंकियोल कहते हैं। दायां ब्रोंकियोल तीन शाखाओं में बंटकर दाईं ओर के फेफड़े में प्रवेश करता है। बायां ब्रोंकियोल केवल दो शाखाओं में बंटकर बाएं फेफड़े में प्रवेश करता है। फेफड़े, लंग्स। वक्ष गुहा में एक जोड़ी फेफड़े होते हैं। इनका रंग लाल होता है और इनकी रचना स्पंज के समान होती है। दायां फेफड़ा बाएं फेफड़े की तुलना में बड़ा होता है। प्रत्येक फेफड़ा एक झिल्ली द्वारा घिरा होता है, जिसे प्लूरल मेम्ब्रेन कहते हैं। फेफड़े में रुधिर कोशिकाओं का जाल बिछा रहता है। यहाँ पर ऑक्सीजन रुधिर में चली जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ जाती है। श्वसन की प्रक्रिया को चार भागों में बांटा जा सकता है। एक, बाह्य श्वसन, एक्सटर्नल रेस्पिरेशन। दो, गैसों का परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस। तीन, आंतरिक श्वसन, इंटरनल रेस्पिरेशन। और चार, कोशिकीय श्वसन, सेल्यूलर रेस्पिरेशन। एक, बाह्य श्वसन, ये दो पदों में विभक्त होता है। ए, श्वासोच्छ्वास, ब्रीदिंग, और बी, गैसों का विनिमय, एक्सचेंज ऑफ गैसेस। ए, श्वासोच्छ्वास। फेफड़ों में निश्चित दर से वायु भरी तथा निकाली जाती है, जिसे सांस लेना या श्वासोच्छ्वास कहते हैं। श्वासोच्छ्वास की क्रियाविधि, मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। एक, निश्वसन, इंस्पायरेशन। इस अवस्था में वायु वातावरण से वायु पथ द्वारा फेफड़े में प्रवेश करती है, जिससे वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है एवं फेफड़ों में एक निम्न दाब का निर्माण हो जाता है तथा वायु वातावरण से फेफड़ों में प्रवेश करती है। ये हवा तब तक प्रवेश करती रहती है जब तक कि वायु का दाब शरीर के भीतर एवं बाहर बराबर न हो जाए। दो, उच्छ्वसन, एक्सपायरेशन। इसमें श्वसन के पश्चात वायु उसी वायुपथ के द्वारा फेफड़े से बाहर निकलकर वातावरण में पुनः लौट आती है, जिस पथ से वो फेफड़े में प्रवेश करती है।
श्वासोच्छ्वास में वायु का संगठन। अंदर ली गई वायु में 79% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड तथा बाहर निकाली गई वायु में 79% नाइट्रोजन, 17% ऑक्सीजन और 4% कार्बन डाइऑक्साइड होती है। सांस द्वारा लगभग 400 मिलीलीटर पानी प्रतिदिन हमारे शरीर से बाहर निकलता है। बी। गैसों का विनिमय। गैसों का विनिमय फेफड़े के अंदर होता है। ये गैसीय विनिमय घुली अवस्था में या विसरण प्रवणता डिफ्यूजन ग्रेडियंट के आधार पर साधारण विसरण के द्वारा ही होता है। फेफड़े में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का विनिमय उनके दाबों के अंतर के कारण होता है। इन दोनों गैसों के विसरण की दिशा एक दूसरे के विपरीत होती है। दो, गैसों का परिवहन। गैसों का यानी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का फेफड़े से शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचना और पुनः फेफड़े तक वापस आने की क्रिया को गैसों का परिवहन कहते हैं। ऑक्सीजन का परिवहन रुधिर में पाए जाने वाले लाल वर्णक हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कोशिकाओं से फेफड़े तक हीमोग्लोबिन के द्वारा केवल 10 से 20 परसेंट तक ही हो पाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन रक्त परिसंचरण के द्वारा अन्य प्रकार से भी होता है। एक, प्लाज्मा में घुलकर। कार्बन डाइऑक्साइड प्लाज्मा में घुलकर कार्बोनिक अम्ल बनाती है। इस रूप में 7% कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है। दो, बाइकार्बोनेट्स के रूप में। बाइकार्बोनेट्स के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग 70 परसेंट भाग परिवहन होता है। वो रुधिर के पोटेशियम एवं सोडियम के साथ मिलकर पोटेशियम बाइकार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट का निर्माण करता है। तीन, आंतरिक श्वसन। शरीर के अंदर रुधिर एवं ऊतक द्रव्य के बीच गैसीय विनिमय होता है, उसे आंतरिक श्वसन कहते हैं। नोट, फेफड़ों में होने वाले गैसीय विनिमय को बाह्य श्वसन कहते हैं। इसमें जब रुधिर ऑक्सीहीमोग्लोबिन कोशिकाओं में पहुंचता है तो ऑक्सीजन विमुक्त होता है एवं खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है, जिससे ऊर्जा विमुक्त होती है। चार, कोशिकीय श्वसन। खाद्य पदार्थों के पाचन के फलस्वरूप प्राप्त ग्लूकोज का कोशिका में ऑक्सीजन द्वारा ऑक्सीकरण किया जाता है। इस क्रिया को कोशिकीय श्वसन कहते हैं। कोशिकीय श्वसन दो प्रकार के होते हैं, एक अनॉक्सी श्वसन और दो ऑक्सी श्वसन।
एक, अनॉक्सी श्वसन, एनारोबिक रेस्पिरेशन। जो श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है उसे अनऑक्सी श्वसन कहते हैं। इसमें ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल या लैक्टिक एसिड और बैक्टीरिया एवं यीस्ट की कोशिकाओं में इथाइल अल्कोहल में विघटित हो जाता है। इसे शर्करा किण्वन, शुगर फर्मेंटेशन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत होने वाले संपूर्ण प्रक्रम को ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। अनॉक्सी श्वसन के अंत में पायरुविक अम्ल बनता है। अनॉक्सी श्वसन प्रायः जीवों में गहराई पर स्थित ऊतकों में, अंकुरित होते बीजों में एवं फलों में थोड़े समय के लिए होता है, परंतु यीस्ट एवं जीवाणु में ये प्रायः पाया जाता है। दो, ऑक्सी श्वसन, एरोबिक रेस्पिरेशन। ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। इसमें श्वसनी पदार्थ का पूरा ऑक्सीकरण होता है। इसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड एवं H2O यानी वाटर बनते हैं तथा काफी मात्रा में ऊर्जा विमुक्त होती है। इसका समीकरण है C six H twelve O six plus six O two equals to six C O two plus six H two O plus two thousand eight hundred and thirty kilo joule ऊर्जा। कोशिकीय श्वसन में होने वाली जटिल प्रक्रिया को दो भागों में बांटा गया है, ए ग्लाइकोलिसिस और बी क्रेब्स चक्र। ए ग्लाइकोलिसिस, इसका अध्ययन सर्वप्रथम एम्बेडेन मेयरहॉफ पार्सन ने किया, इसलिए इसे ईएमपी पथ भी कहते हैं। इसको अनॉक्सी श्वसन, एनारोबिक रेस्पिरेशन या शर्करा किण्वन, शुगर फर्मेंटेशन भी कहा जाता है। इसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा मुक्त होती है। यह अवस्था ऑक्सी एरोबिक एवं अनॉक्सी एनारोबिक दोनों प्रकार के श्वसन में उपस्थित रहती है। एक ग्लूकोज अणु का ग्लाइकोलिसिस में विघटन के फलस्वरूप पायरुविक अम्ल या पायरुविक एसिड के दो अणु बनते हैं। इस प्रक्रिया को आरंभ करने में दो अणु एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट व्यय होते हैं, किंतु प्रक्रिया के अंत में चार अणु एटीपी प्राप्त होते हैं। अतः ग्लाइकोलिसिस के फलस्वरूप दो अणु एटीपी प्राप्त होते हैं, यानी 16,000 कैलोरी ऊर्जा 2 इंटू एट थाउजेंड प्राप्त होती है। ग्लाइकोलिसिस में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती, अतः ये प्रक्रिया अनॉक्सी श्वसन एनारोबिक एवं ऑक्सी श्वसन एरोबिक में एक समान होती है। इसमें हाइड्रोजन के चार परमाणु बनते हैं जो एनएडी को 2 NADH2 में बदलने का काम करते हैं।
बी, क्रेब्स चक्र, क्रेब्स साइकिल। इसका वर्णन हैंस क्रेब ने सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में किया। इसको साइट्रिक अम्ल चक्र या ट्राइकार्बोक्सिलिक चक्र भी कहा जाता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर विशेष एंजाइम की उपस्थिति में ही संपन्न होता है। एडीपी के दो अणु एटीपी के दो अणु बनाते हैं। इस चक्र में हाइड्रोजन के दो दो परमाणु पाँच बार मुक्त होते हैं। पूरे चक्र दो अणु पायरुविक अम्ल के होते हैं, अतः कुल छह अणु कार्बन डाइऑक्साइड के बनते हैं। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं का निर्माण क्रेब्स चक्र के दौरान होता है। ऊर्जा का उत्पादन, प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी। पायरुविक अम्ल के अणु के ऑक्सीकरण से एटीपी का एक अणु, पाँच अणु एनएडीएच के और एक अणु एफएडीएच2 का बनता है। एनएडीएच के एक अणु से तीन अणु एटीपी के और एफएडीएच2 के एक अणु से एटीपी के दो अणु प्राप्त होते हैं। इस प्रकार पायरुविक अम्ल के एक अणु से one plus three into five plus two into one equals to eighteen अणु एटीपी के बनते हैं। ग्लूकोज के एक अणु से दो पायरुविक अम्ल के अणु बनते हैं, जिससे 36 अणु एटीपी के प्राप्त होते हैं। ग्लाइकोलिसिस के दौरान भी दो एटीपी अणुओं का लाभ होता है, अतः ग्लूकोज के एक अणु के श्वसन से कुल two plus thirty six equals to thirty eight ATP अणु प्राप्त होते हैं। श्वसनी पदार्थ। कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं प्रोटीन प्रमुख श्वसनी पदार्थ हैं। सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का श्वसन होता है, इसके बाद वसा का। कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का भंडार समाप्त होने के बाद ही प्रोटीन का श्वसन होता है। नोट, श्वसन एक अपचयी क्रिया यानी कैटाबॉलिक प्रोसेस है। इससे शरीर के भार में भी कमी होती है।